फ्रेंड्स, आईब्रोज़ को घना और काला बनाने के लिए, साथ ही आंखों की पलकों को लंबा, घना और काला बनाने के लिए घरेलू उपाय बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। फ्रेंड्स, आंखों की पलकों को लंबा, घना और काला करने के लिए, साथ ही आईब्रोज़ को घना और काला बनाने के लिए मैं जो उपाय बताने जा रही हूँ, इसके लिए आपको चाहिए होगा वैसलीन। वैसलीन के इस्तेमाल से आंखों की पलकें तेज़ी से लंबे होते हैं, साथ ही वो घने भी होते हैं। इसके अलावा यह आईब्रोज़ को भी घना और काला बनाता है। आपको वैसलीन लेना है अपनी आवश्यकता के अनुसार। इसके बाद आपको इसमें जो चीज़ मिक्स करनी है वो है जैतून का तेल। जैतून का तेल भी आईब्रोज को घना बनाता है, साथ ही आंखों की पलकों को लंबा, घना और काला बनाता है। लगभग आधा चम्मच इसमें आपको जैतून का तेल मिक्स करना है। जैतून का तेल बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है, इससे hair growth काफ़ी तेज़ हो जाती है। अगर आप इसे अपने आंखों पर, पलकों पर और आईब्रोज पर लगातार नियमित इस्तेमाल करेंगे तो आपके आंखों की पलकें लंबी घनी हो जाएंगी, साथ ही आईब्रोज भी काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ करेंगे। अब इसमें आपको मिक्स कर लेना है, आपको लेना है नारियल का तेल। कुछ बूंदें आपको नारियल तेल की इसमें मिक्स करनी है। नारियल तेल के इस्तेमाल से भी पलकें तेज़ी से लंबे होते हैं, घने होते हैं। साथ ही अगर आपके छोटे आईब्रोज हैं तो ये आईब्रोज को भी तेज़ी से घना और काला बनाएगा। अब इन सारी चीज़ों को आपको अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब इसका इस्तेमाल करना है आपको अपने आईब्रोज के ऊपर, साथ ही इसे अपने पलकों पर भी इस्तेमाल करें। इसे रुई की मदद से या अपनी फिंगर्स की हेल्प से आप अपने आईब्रो, आईब्रोज के ऊपर इसे लगाएं और हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है। इस तरह से आपको मसाज करनी है हल्के हाथों से। साथ ही इसे अपने पलकों पर भी लगाएं, हल्के हाथों से मसाज करें और इसे रात भर के लिए लगा रहने दें। इसका इस्तेमाल आपको रात में करना है, जिससे आपको अच्छा लाभ मिलेगा। इसका इस्तेमाल आप रोजाना कर सकते हैं। कुछ ही दिनों में आपके पलकें घने और काले हो जाएंगे, साथ ही आपके आईब्रोज भी घने और काले हो जाएंगे। इसका इस्तेमाल करके देखें, आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को क्लिक कर लें नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।